उड़ीसा से वो पूरा कर पाने में सक्षम होंगे। हम आपको उत्तर प्रदेश का बता रहे हैं जिसमें आठ सीटों पर आज पोलिंग होनी है। अस्सी में से आठ सीटों पर वोट पड़ रहे हैं और ये आठ की आठ बीजेपी के खाते में थी। यहां से अमरोहा सीट, जहां इस वक्त मेरे सहयोगी कुमार कुणाल मौजूद हैं लाइव, वहां से बात करने के लिए, उनके बारे में आपको बताते चलें कि दो हज़ार चौदह kanwar singh tanwar ने यह सीट जीती थी अड़तालीस प्रतिशत वोटों के साथ। एसपी चौंतीस प्रतिशत वोट लेकर दूसरे नंबर पर और बीएसपी पंद्रह प्रतिशत वोट लेकर तीसरे नंबर पर थी और इस बार दोनों गठबंधन में चुनाव लड़ रहे हैं। दो हज़ार नौ में अमरोहा की सीट पर आपको बता दें कि देवेंद्र नागपाल आरएलडी के चालीस प्रतिशत वोट लेकर जीते थे। एसपी बीएसपी दूसरे तीसरे नंबर पर थी, बीजेपी का कहीं नामो निशान नहीं था पहले तीन में। इस बार क्या स्थिति वहां पर है, कुमार कुणाल आपको बता रहे हैं। बताइए कुमार कुणाल।
देखिए रोहित, हम जहां पर खड़े हैं बूथ पर, वहां पर सुबह से ही आपको अभी हम दिखाएं कि कैसे महिलाओं की भी कतारें हैं, पुरुष हैं लगातार, और ये बहुत लंबी लाइन है जो जिसका एक सिरा तो पोलिंग बूथ की तरफ जाता है, दूसरा सिरा जो जहां पर हम इंटर कॉलेज में खड़े हैं उसके ग्राउंड में है। महिलाएं उनसे बात करते हैं, क्या सोच करके वोट डाल रही हैं?
अच्छा लगता है इसलिए घेर रहे हैं।
अच्छा तो है, लेकिन कोई तो मुद्दा होगा जिस पर इस बार वोट पड़ रहे होंगे।
फूल पर।
फूल पे इनका कहना है। और क्या है, किस तरीके के मुद्दे हैं, आपको किस चीज़ से दिक्कत है, क्या आप कहना चाहती हैं?
हम क्या कहना चाहते हैं हम बताओ, हम क्या कहेंगे?
किस तरह की दिक्कत है?
मजदूरी करते हैं, सब चीज़ की दिक्कत ही है चारों तरफ से, और क्या है।
दिक्कत है। लेकिन देखिए, जो रोहित पिछली बार का समीकरण आपने भी बताया कि यहाँ पर जो 48 परसेंट वोट है वो बीजेपी को मिला था, और दोनों अगर मिला दे समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी तो उनचास परसेंट, यानी एक परसेंट का सिर्फ अंतर है। और ये एक ऐसा इलाका है जो कि बहुत ज़्यादा मुस्लिम डोमिनेटेड भी है, चालीस फीसदी इस पूरे लोकसभा क्षेत्र में मुस्लिम पॉपुलेशन है। तो ऐसे में यहाँ पर जो कैंडिडेट लाए गए हैं बसपा की तरफ से, वो पहले जनता दल सेकुलर में थे और देवगौड़ा जहां पर अभी वोटिंग हो रही है उनके राइट हैंड माने जाते थे दानिश अली, वो यहां से अब इस बार उम्मीदवार हैं।
जी
उन्होंने ठीक नॉमिनेशन से पहले बसपा का दामन थामा और यहां से उम्मीदवार बना दिए गए।
चलिए देखिए, दिलचस्प कुणाल, बात यही है ना कि कांग्रेस ने जिसको चाहा कि वो चुनाव लड़ ले वो बैकफुट पे चले गए, उन्होंने मना कर दिया कि साहब हम तो चुनाव नहीं लड़ेंगे।
तो ये पूरा रोचक मुकाबला है।
उसके बाद नंबर आया इन सचिन साहब का, जो कि माना जाता है कि वहां काफी समय से एक्टिव थे टिकट के चक्कर में, और गठबंधन ने जिसको टिकट दिया वो माने गए कि ये तो बाहर से लाए गए हैं, कुंवर दानिश अली। अब ऐसी परिस्थिति में
एक और चीज जल्दी से रोहित, जो बातें आप बढ़ा रहे हैं आगे उसमें मैं ऐड कर देना चाहूंगी। देखिए, kanwar singh tanwar मैदान में है और यहाँ पर बता दें सबसे अमीर उम्मीदवारों में दूसरे नंबर पर हैं वो।
जी मैं
सबसे ज्यादा पैसे वाली हेमा मालिनी है जो मथुरा सीट से हैं और kanwar singh tanwar दूसरे नंबर पर हैं, सबसे ज्यादा उम्मीद उम्मीदवार।
आपने छीन लिया, मैं बताने वाला था कि ये दोनों बड़े अमीर हैं, इधर से सचिन भी और इधर से Kanwar Singh Tanwar भी, और इनके बीच में दानिश अली, जिनको माना जा रहा है कि वो पैराशूट से लाए गए बीएसपी में जेडीएस से।
<laughs> बिल्कुल। दानिश जेडीएस से जो आए हैं बीएसपी में, बिल्कुल।
अब जरा छत्तीसगढ़ का हाल भी देखना है, तो छत्तीसगढ़ का हाल अपने दर्शकों को हम बताएंगे। उसके पहले चित्रा।